इस वीडियो के एंड होने तक मैं तुम्हारा dunki movie के बारे में पीओवी ही बदल दूंगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो आराम से वीडियो को डिसलाइक कर देना। Hey guys, you are watching the Unoffender. Rajkumar Hirani और शाहरुख खान सर का साथ में आना एक ड्रीम कोलैबोरेशन था जो मुन्ना भाई एमबीबीएस के टाइम से डिले होए जा रहा है। राजकुमार हिरानी सर की सारी मूवीज अभी तक सुपर सक्सेसफुल रही हैं और शाहरुख खान हमारे सबसे बड़े स्टार है। इनफैक्ट जवान और पठान के साथ ये साल अलग ही फाड़ू रहा है। dunki movie को मिक्स रिस्पॉन्स मिल रहा है। इस पर कई लोगों का कहना है क्योंकि ये कोलैबोरेशन इतना ज्यादा एंटिसिपेटेड था और एक्सपेक्टेशंस इतनी हाई थी कि एक अच्छी मूवी भी लोगों को डिसअपॉइंटिंग लग रही है। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग ये मूवी के एक्चुअल फ्लॉज को इग्नोर करने का एक तरीका है। एक पॉइंट पर तो सबने एग्री करा है कि विकी कौशल का जो पार्ट था मूवी में वो सबसे ज्यादा अच्छा था, इंक्लूडिंग मी। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि जो सुखी का सब प्लॉट था मूवी में वो बहुत ज्यादा इलॉजिकल और सेंसलेस था। मूवी का जो मेजर टर्न ऑफ इवेंट्स था, सुखी की डेथ, जिसके बाद सारे dunki पर निकल पड़ते हैं, वो एक्चुअली सेंस नहीं बनाता। दो मिनट के लिए मुझे ध्यान से सुनना और सोचना, इसको डिकोड करते हैं। सुखी ने अपनी जान क्यों ली? क्योंकि उसकी प्रेमिका जस्सी ने अपनी जान ले ली। लेकिन अब जस्सी ने ऐसा क्यों करा? क्योंकि सुखी आइल्स में फेल हो गया और अब वो लंदन नहीं आ पाएगा। लेकिन अगर सुखी लंदन चले जाता तो फिर क्या होता? वो जस्सी से मिलता और फिर वो जस्सी को उसके पति से छुड़वाता जो कि जस्सी को मारता था। फिर उसके बाद वो दोनों लंदन में और जॉब्स करते सर्वाइव करने के लिए। जस्सी अपने पति की पुलिस कंप्लेंट करती, उससे डिवोर्स लेती और क्योंकि उसके पास अब सिटीजनशिप है तो वो और सुखी वही रहते एकदम मस्त। लेकिन ये सब तो जस्सी सुखी के बिना भी कर सकती थी। वो अपने पति से छुपकर सुखी को लंदन से पंजाब चिट्ठी लिखती थी, लेकिन पुलिस को कॉल नहीं कर सकती थी। मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि शायद लंदन में डोमेस्टिक अब्यूज विक्टिम के लिए भी कोई असाइलम हो। जस्सी अपने पति की कंप्लेंट करके वहां चले जाती और फिर उसके बाद सुखी को भी पता होता कि वो सेफ है और उससे कहती कि तू आराम से अटेम्प्ट कर, तरीके निकाल और लंदन आ जा मेरे पास। लेकिन नहीं, जस्सी डोमेस्टिक अब्यूज सहती रहेगी, वो पुलिस के पास नहीं जाएगी। वो सुखी को इंडिया लेटर लिखेगी और कहेगी तू आजा मुझे बचाने, अगर तू नहीं आ पाया तो मैं मर जाऊंगी। मेकर्स ने ज्यादा दिमाग नहीं लगाया, उन्होंने सोचा विकी कौशल जैसे अच्छे एक्टर को ले लेंगे, उसका दारू पीकर रोते हुए सीन डाल देंगे और उसको अपनी जान लेते हुए दिखा देंगे। ऑडियंस का क्या है, इमोशनल हो जाएगी। मैं तो खुद रो गया था वो सीन देखकर। और सुखी का तो लोगों को जेन्युइन रीजन लग रहा था dunki करने का, वरना लखनपाल को तो इसलिए dunki करना है क्योंकि उसकी मम्मी पैंट पहनती है। अब आ जाते हैं कि क्या ये मूवी Illegal Immigration को जस्टिफाई करती है। तो मूवी में इससे रिलेटेड जो जो इन्फॉर्मेशन दी है उसको कंसिडर करते हैं और तुम भी मुझे कमेंट्स में बता देना कि तुम्हें क्या लगता है। जो बल्ली का कैरेक्टर था वो हमें दिखाया गया है कि वो एग्जाम क्लियर करके लंदन गया, लेकिन जब उसकी लाइफस्टाइल दिखाई है वो सेम है उस इंसान की तरह जो dunki मार के आया है। तो जो इंसान जिसका पढ़ाई में मन नहीं लगता या जो बार बार फेल हो रहा है वो एग्जाम के ऊपर हमेशा dunki को ही प्रेफरेंस देगा। ये इतना भी स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है क्योंकि dunki के प्रोसेस में आपकी जान जाने का खतरा है जो एग्जाम में नहीं है। साथ ही में हमें यह भी दिखाया है कि जो लखनपाल का कैरेक्टर है वो 25 साल लंदन में रहने के बाद भी और जॉब्स ही कर रहा है, लेकिन जब वो वापस आ जाते हैं तो ये भी दिखाया है कि उनके पेरेंट्स एटलीस्ट कंफर्टेबली रह रहे थे और उन सबके घर वगैरह सब अच्छे से बन गए हैं। कहीं ना कहीं जो उन्होंने सैक्रिफाइस करा था या जो रिस्क लिया था dunki करने का वो पे ऑफ कर गया है। ओवरऑल मुझे लगता है जो Illegal Immigration का प्रोसेस है उसके हमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों एस्पेक्ट दिखाए गए हैं और उसको जस्टिफाई नहीं करा गया है। लेकिन जो इलीगल इमिग्रेंट्स बनते हैं, जो dunki मार के फॉरेन जाते हैं, उनको ग्लोरीफाई कराए। हमें उनके साथ एम्पथाइज करना चाहिए, उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। जैसे उन्होंने बहुत हिम्मत का काम करा है, वो बहुत रिबेलियस है, अपने पेरेंट्स के लिए बेटर फ्यूचर बनाने के लिए वो इतना बड़ा रिस्क उठाते हैं। जैसे लास्ट में फोटोज का एक मोन्टाज आता है और जो बिल्कुल फाइनल सीन है मूवी का, जहां पर हार्डी एक लौंडे को धोबी पछाड़ देता है जब वो कहता है कि dunki बहुत आसान है। ये यही दिखाता है कि जो dunki मार रहे हैं, चाहे कुछ भी रीजन हो, कुछ बहुत ही ज्यादा हिम्मत का काम कर रहे हैं। बाय the way मैं मूवी को हेट नहीं कर रहा, चाहे तो जाके मेरा review देख लो, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि कई लोग इसको गुड मूवी भी बोल रहे हैं, फिर भी लोग पॉइंट आउट कर रहे हैं नहीं इसको मास्टरपीस ही बोलो, या राइटिंग में इशू है, स्क्रीन प्ले में इशू है। मेजर जो टर्न ऑफ इवेंट्स था उसका फ्लॉ तो मैंने निकाल दिया इस वीडियो में, क्योंकि इस पर्टिकुलर मूवी में हमारा फेवरेट स्टार है तो हमें इसको मास्टरपीस ही बोलना पड़ेगा रिगार्डलेस। ये तो गलत बात है ना। अगर हम purely based on quality movie को अच्छा बोले या बुरा बोले और उसी के बेसिस पे उसको हिट कराए या फ्लॉप कराए, तभी हमें बेटर मूवीज मिलेंगी।